रुको बच्छों जाना नहीं अचानख से नहीं रुको दो तिन कोश्चन और याद आगए जो मुझे ऐसा लग रहा है मैंने नहीं कर वाये ठीक है तो मुझे लग रहा है पहले कि मैंने करवा दिये लेकिन ऐसा नहीं था तो मुझे अब याद आया miscellaneous का question number 6 miscellaneous का question number 6 ठीक है तो प्यारे बच्चो f of x यह दिया हुआ आपको 4 sin x minus 2 x minus x cos x upon 2 plus में cos x यह दिया हुआ है और कहरा बताओ किस interval के लिए कहरा है बताओ किस interval के लिए हम इसे solve करें किस interval के लिए हम इसे solve करें कि भई कि यह यह सारा का सारा किस interval के लिए हम solve करें कि यह सारा का सारा increasing और decreasing के लिए solve हो जाए ठीक है जी देख लेते हैं चलिए differentiate with respect to x इसमें main काम जाना differentiation का ही है f dash x बराबर अजी ऊपर वाले का derivative 4 sin x minus 2x minus x cos x यह नीचे as it is बीचे minus उपर वाले as it is और फिर इसका derivative और नीचे इसका square f dash x 4 sin x मतलब 4 cos x 2 x 2 x cos x का derivative तो इन दोनों में तो product rule लग जाएगा ना दोनों product rule क्यों क्योंकि दोनों अलग-अलग हैं तो x का 1 cos x plus अब x और cos x का minus sin x ठीक है जी और यह यह पूरा अलग है और यह 2 plus में cos x अलग है minus 4 sin x minus 2 x minus x cos x 2 का 0 cos का minus sin x upon 2 plus cos x का whole square ठीक है f dash x बराबर 4 cos x minus 2 minus cos x minus minus plus sorry plus minus minus फिर यह बाहर का minus plus तो x sin x और यह 2 plus में cos x minus अब यह minus और यह minus बच्चों मिलके बन जाएगा plus का sin x और बाहर 4 sin x minus 2 x minus x cos x ठीक है 2 plus में cos x का whole square चलिए अंदर multiply कर देते हैं अब जो होगा देखेंगे हाँ जी पहले 2 से करेंगे तो 4 2 जा 8 cos x फिर 2 से करेंगे 4 फिर 2 से करेंगे यह काम करिए ऐसा करते हैं 4 में से 1 cos x गया 3 x फिर 3 को 2 से करेंगे तो क्या जाएगा बच्चों 6 cos x अब ठीक है 2 से करेंगे 4 इस से तो कट चुका है इससे करेंगे प्लस का 2X sin X प्लस अब कॉस से करेंगे 4 में से एक गया 3 3 की कॉस से करेंगे तो 3 कॉस स्क्वार X फिर 2 से करेंगे तो माइनस 2 कॉस X फिर इससे करेंगे तो प्लस का X sin X कॉस X यहां था कोई दिक्कत किसी बच्चे को? जी नहीं अब इससे करेंगे प्लस 4 sin square x माइनस 2 x sin x माइनस x cos x sin x और इन सब के नीचे 2 प्लस में cos x का whole square जो कटे काटो जो नहीं कटे छोड़ो हाँ जी पहले किसको कर लें पहले square वाली सारी term कर लो तो 3 और ये 4 ये क्या आ गया 3 और ये कितना आ गया भई और ये कितना आ गया भई ये आ गया आपका 4 ठेक है अब देखो इसको बताता हूँ मैं हाँ जी तो अब क्या करेंगे से ध्यांद देखना हाँ जी तो सारी term या पर ये दिख रही है एक काम करो पहले जो कट रहा काटो ये प्लस का x sin cos x ये माइनस का x cos sin x ये कट गया ठेक है अब क्या है 3 cos square x इसको रख लो 4 sin square x इसको रख लो यहां तक हो गया अच्छा अब क्या बचा अब बचा हमारे पास ये वाला 6 cos x और minus 2 cos x 6 में से 2 गया प्लस का 4 cos x ठेक है अब ये 2 x sin x प्लस का और ये 2 x sin x माइनस का ये भी cancel हो गया हंजी कौन कौन लिख दिया ये लिख दिया ये लिख दिया इन दोनों को solve कर दिया बचा क्या बचा डिजिट तो ये बच गया minus का 4 क्या बच गया minus का 4 और ये आ गया 2 प्लस में cos x का whole square बच्चों यहां तक नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं यहां तक नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं वीडियो पॉस करके आगे बढ़ो यहां तक क्या बच्चों यहां बच्चों यहां बच्चों क्या बच्चों यहां बच्चों यहां नोट कर लिया होगा चलिए ओ हो चलो करते हैं कुछ आप नहीं नीचे से करते हैं रब कोई बात नहीं हम जी कहां पर आगे थे हम यहां आगे थे हम एफ डैस एक्स थ्री कॉस स्क्वेर एक्स प्लस फॉर साइन स्क्वेर एक्स ठीक है और क्या हो गया प्लस फॉर कॉस एक्स माइनस फॉर अपॉन में ठीक है भई टू प्लस टू प्लस कॉस एक्स का होल स्क्वेर बाई यहां तक पहुंच गए थे हम अच्छा अब आप यह देख रहे होगे कि सारी टम किसमें चल रहे है कॉस में बस यही साइन में तो हटाओ ना इसको फिर हटाओ इसको मैं साइन स्क्वेर एक्स क्या होता है वन माइनस कॉस स्क्वेर एक्स होता है की नहीं होता है जी बिलकुल होता है और जब होता है तो बात ही खतम तो ये 3 cos square x plus 4 minus 4 cos square x plus 4 cos x minus 4 2 plus cos x का whole square भाई, plus का 4 minus का 4 कट गया f dash x भाई, ये 4 cos x 4 cos square x में से 3 cos square x गया तो बचे का क्या? cos square x upon 2 plus cos x का whole square f dash x भाई, cos x common आएगा, अंदर बचेगा 4 minus cos x upon 2 plus cos x का whole square अब इसने बोला है कि increasing और decreasing के लिए interval solve कीजिए increasing और decreasing में interval solve कीजिए, तो मैंने कह दिया भी ठीक है कर देंगे, now now हाँ जी solve for increasing and decreasing increasing and decreasing तो भाई, f dash x बराबर 0 बराबर ले लो, चाहाँ, greater ले लो, increasing के लिए solve कर लो, decreasing के लिए solve कर लो, दोनों के लिए solve कर लो, दोनों के लिए खटे ये solve करते हैं, increasing के लिए less than, वो greater than और decreasing के लिए less than, कुछ भी कर लो, एक ही बात है, अच्छा, so cos x 4 minus cos x 2 plus cos x का whole square बड़ाबर 0 ठीक है अब अगर मैं एक बात देखूँ अगर मैं एक बात देखूँ for increasing for increasing f dash x greater than 0 सही बात है और आपको पता है cos x 4 minus cos x और 2 plus cos x का whole square भई so 4 minus cos x तो यह 100% 0 से बड़ा ही होगा क्यों क्योंकि cos की value कभी 4 से बड़ी हो नहीं सकती और 2 plus cos x का whole square भी 0 से ही बड़ा होगा क्यों क्योंकि उसके उपर square है negative आ भी गया तो square की वज़े से positive so हमारे पास बचा cos x greater than 0 now अब इसको ज़रा number line पर represent कर लो now अब भई वहाँ पर उन्होंने कोई interval तो दिया है नहीं उन्होंने साब बोला क्या उन्होंने साब बोला कि find the intervals interval find करो तो हमारे पास minimum value होती है 0 interval की और maximum value होती है 2 pi ठीक है अब मुझे इतनी सी बात बता दो यार मुझे cos x के लिए solve करना है ये तो मुझे पता चल चुका है कि ये greater होए गई होए गा ये तो मुझे पता चल चुका है कि greater होए गई होगा तो cos x तो cos x की value कहां पर positive होती है अरे Quadrant चेक करो एक first में positive होती है, एक फोर्त में positive होती है तो मतलब first क्या होता है? 0 से लेके Pi by 2 ठीक है? और Pi by 2 के बाद आपका आता है Second Quadrant और Third Quadrant कहा तक होता है Third Quadrant? वही Third Quadrant होता है आपका 3 Pi by 2 तक कहा तक होता है? 3 Pi by 2 तक और Second Quadrant और Third Quadrant में Cos की Value नेगेटिव पॉजिटिव तो बस जी बस खतम करो इंक्रीजिंग के लिए जो इंटर्बल रहेगा वो रहेगा 0 से πाई बाई 2 यूनियन पाई बाई 2 से 2 पाई क्या रहेगा pi by 2 से 2 pi का नहीं तक रहेगा pi by 2 से 2 pi और उसके बाद और ये भी ठीक है ये भी क्यों 0 भी क्यों ये रहेगा 2 pi भी क्यों ये रहेगा ठीक है और अगर मैं strictly decreasing के लिए करूँ strictly decreasing के लिए करूँ तो सीधा क्या रहेगा भई क्या बचेगा pi by 2 से 3 pi by 2 quadrant आता है और second और third में quadrant में cos x की value क्या होती है negative तो इसका मतलब क्या कर रहा है decrease तो बस इतना सा करना था note कर लो यह question था बच्चो तक ज्हार गॉए कहा कर दो चिके लो यूपन एकश्छे का दो प्यूपना तक कर दो अग्म ए्यूश एंउया तो गॉब तो था गॉपन अब यह कोशन और देखो कि अब यह कोशन और देखो छलो यह रख मता दूम को एकोशन और देख लो ठिक है एक मैं एप कोशन और देख लो लास्ट यह लास्ट वर्षान है एसके बाद हो जाए rezedo इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग प्रॉपर तरीके से खतम अब फिर आप कोशन्स ट्राइ कर सकते हैं यह गया और देख लो कोशन नमर सैवाने मिसलेनियस का ही है f of x is equal to दे रखा है x cube प्लस 1 अपॉन में x cube यह भी q भी है अब कहारा करो इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग के लिए ठीक है जी डिफरेंशियर सबसे पहले विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो क्या बन जाएगा एफ डैस x हां जी पावर आगे एक कम और आपको इसके बारे में तो मैंने बता ही रखा इसका डेरिवेटिव कैसे करते हैं जो है ए इसको है इसको सब्सक्राइब करो कि पावर प्रवर ऑवर एक्सका की फोन आपोन आकिऊख एग्सके फूर चिकि мехote इंग्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग डिक्रीजिंग थैस तो बही जब इंग्रीजिंग डिक्रीजिंग कि लो कर रहे हो मालनों increasing के लिए solve कर रहे हो for increasing तो क्या होगा greater than 0 तो 3 x की power 6 minus 1 x की power 4 greater than 0 3 तो महां जाके 0 जाएगा बचेगा x की 6 minus 1 upon x की 4 greater than 0 अब एक बात बताओ इसमें क्या कुछ भी सोचने लाइक बात है कुछ भी सोचने बात लाइक ही नहीं नंबर लाइन बनाओ infinity रखो infinity रखो अब एक एक करके value सोचना शुरू करो एक एक करके value सोचना शुरू करो भाई number line में क्या चक्कर होता है कि 0 से बड़ा या तो 0 से छोटा यही थे होता है अच्छा अगर मैं इसमें 0 से छोटी value पूट करता हूँ माल दो 0 से छोटी पूट कर रहा हूँ minus 1 तो minus 1 minus 1 तो यह 1 हो जाएगा यह 1 हो जाएगा यह 1 हो जाएगा अरे भाई यह तो 0 आ गया even होती है तो वो value positive भी देता है और जब भी किसी की power odd होती है negative वाले की तो वो negative भी देता है ठीक है अब आगे चेक करते हैं आगे चेक करते हैं minus 1 से बढ़ा क्या होता है zero zero put करो तो क्या आएगा zero कि power 6 भाई होता है zero और zero तो भाई यह तो वन अपन जी रो आगे तो मतलब खतम होगी बात तो zero चोई हटा दो ठीक है zero put करने पर भी क्या रहा भई zero put करने पर value आ one put करके देखो one put करेंगे तो one का one minus one और यह one तो यह भी क्या जा रही है भाई यह भी कुछ इसी तरीके से zero में जा रही है चलो ठीक है अब one से बड़ी put करके देखो two तो फिर अब देखो two की power six minus one two की power four तो यह तो फिर बड़ी आगी तो मतलब क्या रखेंगे यहापे one रखेंगे क्योंकि देखो जब इनके बीच की value रख रहे हैं इनके बीच की value रख रहे हैं तो इंग्रीज कर रहे हैं लेकिन इनके बीच की value रख रहे हैं तो बिलकुली अजीब value आ रही है बिलकुल अजीब value किस तरह की value जीरो आ रही है या infinity आ रही है यह कुछ अलग तरीके की value या one by two रख के देख लो one by two की power four तो one by two की power six क्या होगा one upon में तो की power six कितना होता है? 64 माइनस एक बटा एक, अदो की बावर 4 कितना होता है, 16, solve करना, 1 माइनस 64 बटा 64, एक बटा 16, कार्ड देंगे से 4, तो यह तो माइनस में result आया, तो इसका मतलब यह क्या करेगा, negative, और एक से बड़ा कुछ भी put करनें, तो क्या आ रहा है, positive, तो लो जी, मेरा काम बन गया, अ strictly decreasing में क्या करेगा, minus 1 से 1, इस तरीके से हमें बच्चो इसमें सिर्फ सोचना है, और अगर आपने यह सारी चीजे सोच ली, तो आपके लिए increasing decreasing एक बच्चो का खेल बन जाएगा, और यही बच्चो का खेल आपको paper में 4 नमबर का दिखाई देगा, ठीक है बच्चो, तो आ कि फिर मिलते हैं नेक्ट क्लास में